बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है, ड्राई फ्रूट लिया है और ड्राई फ्रूट मैंने यहाँ पीनट, काजू और बादाम लिया है और एक हरी इलायची ली है। और यहाँ मैंने लिया है फूड कलर। फूड कलर आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। और यहाँ मैंने येलो कलर लिया है और यहाँ मैंने लिया है चीनी जो कि शुगर फ्री है, जो कि आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी और हेल्थ को भी ख़राब नहीं करती है ये। और यहाँ मैंने लिया है एक गिलास दूध लिया है। अब मैं इन ड्राई फ्रूट्स को मिक्सचर में डालकर पाउडर बना लूँगी। इन सभी मिक्सचर को इकट्ठा डालिए और इसका एक बहुत ही बढ़िया तरीके से एक पाउडर रेडी करना है। आप देख सकते हैं पाउडर बनकर रेडी हो चुका है और ये काफ़ी बारीक होना चाहिए। अब मैं किसी बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लूँगी और मैंने यहाँ पर बाउल में डाल दिया है और इस टाइप का पाउडर रेडी होना चाहिए। अब मैं एक पैन लूँगी और उसमें एक गिलास दूध डाल दूँगी। जब दूध में उबाल आ जाए तब हम इसमें शुगर डालेंगे। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुका है। अब मैं इसमें शुगर डाल दूंगी और शुगर को आप अच्छे से डालकर इसे लगातार चलाते रहें। गैस की जो फ्लेम है उसे आप सिम पर ही रखें। ये शुगर हेल्थ को बिल्कुल भी ख़राब नहीं करती है और चाहे तो आप इसे मार्केट से ले भी सकते हैं, ये आपको आसानी से मिल जाएगी। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुका है। अब मैं इसमें जो मैंने ड्राई फ्रूट का मिक्सचर बनाकर रेडी किया था अब मैं इसमें डाल दूंगी और इसे मैं लगातार चलाती रहूंगी। इसे आपको लगातार चलाना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने और गैस की जो फ्लेम है उसे आप सिम पर ही रखें। आप इसे लगातार चलाते रहें। आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ चुका है। उबाल आने के बाद आप इसे गैस को जो है उसे फ्लेम को सिम कर दीजिए और ये काफ़ी थिक हो चुका है। इस टाइप से आपको थिक करना है। जब ये गाढ़ा हो जाए तब तक आपको चलाते रहना है। गाढ़ा होने के बाद आप इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर आपको डेढ़ चम्मच डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। मिल्क पाउडर डालने के बाद आप इसे लगातार चलाते रहें। आप देख सकते हैं और अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी फूड कलर। फूड कलर डालने के बाद आप इसे लगातार चलाते रहें ताकि जो इसका कलर है अच्छे से मिक्स हो जाए, ताकि पूरे मिक्सचर में अच्छे से ये मिक्स हो जाए। इसे आप लगातार चलाएं। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा कलर आया है इसका। आप इसे लगातार तब तक चलाएं जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए, तब तक आपको चलाते रहना है। आप देख सकते हैं अच्छे से गाढ़ा भी हो चुका है। अब मैं इसमें एक चम्मच देसी घी डालूंगी और इसे लगातार चलाती रहूंगी। जब ये गाढ़ा हो जाएगा तब तक आपको चलाना है। आप देख सकते हैं गाढ़ा हो चुका है। अब मैं इसे गैस की जो फ्लेम है उसे बंद कर दूंगी और इसे पाँच मिनट ठंडा कर लूँगी। और आप देख सकते हैं पाँच मिनट कंप्लीट हो चुका है, ये ठंडा भी हो चुका है। अब मैं इसे किसी प्लेट में ट्रांसफ़र कर दूंगी।
आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये खाने में काफ़ी टेस्टी होती है और हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। मैं इसमें अच्छे से डालकर अब एक चम्मच से इसे फैला दूंगी ताकि जब हम इसे पीसीस में कट करें तो अच्छे से इसके जो पीस है अच्छे से कट जाएं। आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसे सेट कर लिया है। अब मैं इसे ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर लूँगी। ड्राई फ्रूट डालने के बाद आप एक चम्मच से इसे अच्छे से प्रेस कीजिएगा। इस टाइप से आपको अच्छे से प्रेस करना है ताकि जो ड्राई फ्रूट अंदर की तरफ सेट हो जाए। अब मैं इसे दो घंटे के लिए फ्रीजर में रख दूंगी और दो घंटे कंप्लीट हो चुके हैं और अच्छे से सेट भी हो चुकी है। अब मैं इसे नाइफ से अच्छे से कट कर लूँगी। पीस जो है आप अपने अकॉर्डिंग बड़ा या छोटा जैसे आपको काटना है उस टाइप से काट सकते हैं। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसका जो टेस्ट है काफ़ी अच्छा है और ये हेल्थ के लिए भी ठीक है क्योंकि इसमें बादाम और काजू मिल्क डला है और सबसे बड़ी बात है इसमें शुगर फ्री चीनी डली है जो कि हेल्थ के लिए भी काफ़ी ठीक है। और यहाँ मैंने पीसीस को कट कर लिए हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो please like, share and subscribe जरूर कीजिएगा। हाँ, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। इसी तरह से मैं आपके लिए नई नई रेसिपी लाती रहूँगी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।